Hello guys, welcome back to my channel masala queen. तो आज हम बनाने वाले हैं नए तरीके की रेसिपी। ये है वेज स्प्रिंग रोल। इसे आप घर पे बहुत ही आसान तरीक़ा से बना सकते हैं। पूरा रेसिपी देखने के लिए पूरा वीडियो पे बने रहें ताकि आपको अच्छी तरह से ये रेसिपी पता चले। तो गाइस, इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया आटा 1 कप, Maida 1 Cup. आटा Maida को ले लिया है, दोनों को मिक्स कर लेंगे। इसमें हल्का सा नमक डालेंगे, बिल्कुल स्वाद अनुसार, और हल्का सा Oil डालेंगे और इसे अपने हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और गाइस, पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें, वरना आप इसमें कुछ गलती कर सकते हैं। तो गाइस, पूरा वीडियो देखें। तो मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया। अब थोड़ा-थोड़ा पानी दे के आराम से इसे आटे को गूंद लेंगे। तो इसे बिल्कुल आराम से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के करें, नहीं तो गीला हो जाएगा। तो गाइस, मैं पहले इसे अच्छे तरीके से गूंद लेती हूँ। तो लीजिए, तैयार है हमारा, बन गया है। इससे हम बनाएंगे रोटी की तरह गोल गोल, ताकि क्योंकि हम लोग को बनाना है स्प्रिंग वेज रोल। तो गाइस, बस इसे मैं थोड़ी देर के लिए ढक के रख देती हूँ साइड। चलिए अब मसाला बनाने चलते हैं। तो मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कटोरे के ले लिए हैं। अब कटोरे में डालेंगे Red chilli Powder और हम इसमें डालेंगे Chat masala, इससे स्वाद अच्छा बनता है। गरम मसाला डालेंगे और मैंने स्क्रीन पे भी सारा लिख दिया है। यहाँ क्यूमिक पाउडर डाला है मैंने और Coriander powder डाला है और मैंने यहाँ पे Black papper powder डाला है और ये नमक स्वाद अनुसार। अब इसे मिक्स कर लेते हैं। आपको मेरे स्क्रीन पे भी डिस्प्ले हो रहा होगा कि क्या-क्या Ingredients चाहिए। तो गाइज़, इसी तरह से बनाएं, इस तरह से मिक्स कर लें। अब हम इसे साइड करके रख देते हैं। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस में जाते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक कटोरे में Vinegar लेंगे, 1/4 Cup Vinegar लेंगे और उसमें जो मिर्ची है ना, उसे हरा मिर्ची को रख देंगे और उस डाल देंगे छोटे-छोटे पीसेस में कट करके, और हल्का सा नमक डाल के इसे साइड रख देंगे। तो गाइज़, इसी तरह से करें और इस तरह से बना के देखें, आपको ये रेसिपी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो गाइज़, इसे भी साइड कर देते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई को गर्म करेंगे, तावे को गर्म करेंगे और उसमें मैंने 2 चम्मच Oil डाला है और इसे हल्का सा गर्म होने देते हैं। गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन, मैंने पहले से कट करके रखा था तो उसे डाल देंगे और उसमें डालेंगे अदरक। अदरक को भी मैंने पहले से कट करके रखा था। अब हम डाल रहे हैं मिर्ची, 2 मिर्ची को मैंने कट करके रखा था, उसे डाल दिया। अब इसे हल्का हल्का लो फ्लेम पे आराम से पकाते हैं। इसे इसका सॉटेड होने के बाद हम इसमें नेक्स्ट Ingredients डालेंगे। तो गाइज़, इसी तरह से तरीके से बनाएं, बिल्कुल स्किप ना करें वीडियो, सारा प्रोसेस देखें ताकि आपको अच्छे तरह से पता चल सके कि ये कैसे बनाया जाता है। बहुत ही आसान है, इजी तरीका है, घर पे बना सकते हैं, ब्रेकफास्ट में या फिर शाम में नाश्ते में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़, यहाँ पे मैं रेड कलर का जो चिल्ली पाउडर होता है काश्मीरी वाला, वो डाल दी हूँ, हल्दी डाल दी हूँ, उससे कलर अच्छा आता है।
और मैंने हल्का सा नमक तो पहले ही डाल दिया था। अब मैं यहाँ पे आलू डाल दे रही हूँ। आलू को मैंने पहले से बॉईल करके रखा था, मैश कर दिया था, तो उसे डाल देंगे और उसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। इसी तरह से फ्राई करें, बिल्कुल आराम से लो फ्लेम पे फ्राई करें। अब हम इसमें डाल रहे हैं Frankie Masala दो टीस्पून, दो टेबल स्पून और मैंने डाला है यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार। नमक पहले मैंने थोड़ा कम डाला था, इसलिए नमक मैंने फिर से डाला और बिल्कुल इसी तरीके से बना और थोड़ी देर तक हम पका लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे, अब ये अच्छी तरह से हो चुका है तो हम इसमें डाल दे रहे हैं Coriander leaves, धनिया पत्ता, और इसे डालने के बाद इसे अच्छी तरह से पका लेंगे। तो गाइस इसी तरह से बना है, काफ़ी टेस्टी, काफ़ी मज़ेदार रेसिपी है। अब ये अच्छी तरह से हो चुका है तो इसे एक प्लेट में या कटोरे में निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं थोड़ी देर। तो ये आलू बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है, तो इसे थोड़ा देर ठंडा कर लेते हैं, घर में ना छुए, हाथ जल सकता है। तो गाइस देखिए हमारा आटा भी बहुत अच्छे तरह से हो चुका है। इसे एक बार हाथ से फिर से चला लेते हैं ताकि ये अच्छी तरह से बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। देखिए कितना अच्छा से हो चुका है, पूरा नरम दिख रहा है। तो अपने हाथों की मदद से छोटे-छोटे लोइयां बना लेंगे हम, क्योंकि हमें रोटी बेलना है। तो बस इसी तरह से आटा लगाएं और रोटी की तरह गोल गोल बेल लें। तो जिस तरह से वीडियो में दिख रहा है बिल्कुल इसी तरह से करें। ये रेसिपी आपको अच्छा लगेगा, मेरा यकीन है, और बच्चे भी पसंद करेंगे। तो गाइस इसे अब हम पका लेते हैं तवे पे, बिल्कुल ये रोटी की तरह। और जितने भी हैं मैं पहले सबसे पहले सारे को पका लेती हूँ। तो ये लो फ्लेम पे पकाएं ताकि जले ना। Maida डाला हुआ है इसलिए ये वाइट दिख रहा है। तो गाइस इसे मैंने आ, निकाल लिया। बस ज़्यादा नहीं पकाना, बिल्कुल फिफ सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ना पका लें। और हम क्या कर रहे हैं अब, जो आलू जो है हमने रखा था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है, तो हाथों की मदद से उसे इस तरीके से जैसा वीडियो में दिख रहा है इस तरीके से बना लें। शेप दे दें, कोई भी शेप दे सकते हैं, आपकी मर्जी है। अब मैंने एक कढ़ाई पे Oil डाला है एक चम्मच, और मैंने आलू का जो बनाया, जो मैंने मसाला से तैयार किया था उसे अब इस पर डाल के इसे हल थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। एक तरह से आप बोल सकते हैं ये टिक्की टिक्की ही है। तो इसे हमने पका लिया है, इसे भी अब साइड करके रख देते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हम फिर से एक तवा लेंगे और उस पर आराम से Oil डालिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाएं। और बटर डाल दी हूँ मैं। बटर अब काफ़ी अच्छे तरीके से हो चुका है। तो अब हम इसमें जो रोटी हमने पकाया था सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट उसे डाल देते हैं। उसे भी थोड़ी देर तक पका लेते हैं ताकि वो अच्छी तरह से पक जाए दोनों साइड।
आप चाहे तो बटर नहीं भी यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो लीजिए ये भी हो चुका है, तो इसे मैंने साइड कर लिया। अभी रोटी काफ़ी अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसमें ग्रीन चटनी ऊपर से डाल देते हैं। मैंने ग्रीन चटनी पहले से बना के रखा था, उसे मैं डाल दे रही हूँ। और मैंने जो आ, ये आलू वाला बनाया था ना अभी जस्ट टिक्की, तो उसे डाल दे रही हूँ। और उस पर हल्का सा कैबेज, हल्का सा अनियन मैंने कट करके रखा था, उसे भी डाल दी हूँ। और Frankie Masala डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, जो Vinegar में मिर्ची डाल के रखा था उसे डाल देंगे। बिल बिल्कुल एकदम मिर्ची का अचार जैसा है ना, वैसा फ्लेवर देता है ये। तो इसी तरीके से ट्राई करें, काफ़ी अच्छा लगता है। और इसे डालने के बाद हल्का सा सॉस डाल देंगे। अगर आपको पसंद है तो डालें, नहीं तो कोई बात नहीं। मैं यहाँ पे Tomato Ketchup डाल दे रही हूँ। और हम इस पर थोड़ा सा डाल देंगे चीज़, जो कि सबको पसंद होता है। तो हल्का सा चीज़ डाल दे रही हूँ। गाइस पूरा वीडियो देखें और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो हाथों की मदद मदद से इसे अच्छी तरह से रोल कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, इसी तरह से रोल कर लें जितना भी बना। और एक पेपर जो बटर पेपर आता है उसमें हम इसे रोल कर दे रहे ताकि बिल्कुल अच्छे तरीके से हो जाए और ये गिरे ना। और बच्चे को, बच्चे हो या बूढ़े, सभी को दें और सब पूरा फैमिली एंजॉय करें। तो गाइज़ इसी तरह से वीडियो बनाएं और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके बताएं मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। आज के लिए ही इतना ही, तो टाटा बाय बाय।